है है लो फ्रेंद्स विल्कम मां यूटूब चैनल आज मैं आपको फिर से नए डिजान का डॉर्मेट बनाना बताऊंगी जिसे बनाने के लिए फ्रेंड मैंने यह कपड़े में से आधा आधा इंच पटी कट किया है है कि देखो है आधा इंच मैंने इस तरह से साड़ी यह परटे मैं तो मैंने इस पट्ली पट्ली पट्ती कट कर लिया हैंattend है कि कि और उसके मैंने गोले बना लिए दोनों को मैंने आधा तला इंच पट्टी और कुक्र कर्क रहा है कि देखो और इन्च दोनों को मैंने ले लिए अब हम इसमें में फंदे डालेगे है रहती है चुतक चांट के दूत है कि आपकर दूत में इस में इस फंदे डाली और मैंने दालने के बाद अब हम यहीं से अपना यह देखो पहला बनाने के बाद पहला बनाया दूसरे पर हम अपना लगा लगा लेंगे दूसरा कलर वाइट कलर बना अब देखो हम यहां से अपना दूसरा कलर लगाएंगे तो एक तो दो फंदे हम बना चुके हैं अब तीसरे को हम फिर से इसी से बनाएं तीन अब फिर से हम यह अपना ब्लू कलर से बनाएंगे तो एक तो तीन चार चार फंदे हम बना चुके हैं यह देखो चार फंदे हमने बनाने के बाद अब आगे के हमने सभी फंदे अपने इसी बिलू कलर से ही वनाने हैं यह देखो इसको मैं कपड़े में बनाना बता रही हैं आप इसे भूली में भी बना सकते हो फ्रेंड यह देखो देखो दो फंदे हम यहीं छोड़ेंगे यहीं से हम वापिस हो जाएंगे हमने यह फंदे बना लिए अब हम भी कपड़े को पीछे करेंगे इससे आगे लाएंगे देखो फिट इससे हम इसे पीछे करेंगे इससे आगे लाएंगे इस फंदा हमने इस तरह से इस इस कलर से बनाये है उस कलर से ही बनाएंगे इससे हम पीछे करेंगे, बिलू कलर के को आगे लाएंगे, यह देखाओ, गलाश्ट का फंदा हमने इसको सीधा बना लेना है, यह देखाओ, फिर से हम अपनी उल्टी सलाई पर आचुके हैं, पहला पंदा स्लिप करेंगे, यह देखो, अब हमारा यह बलू वाला है, इसे हमने इस कलर से चेंज कर देना है, इसको हम अब देखाओ, हमें आगे के चार ही फंदे बनाने है, आगे के हमारे, जाश के दो फंदे फिर से छोड़े हैं, यहीं से हम वापिस हो जाएंगे, जाएंगे फंसे हमें आगे इसका जी पेंगे, धुब एकारे बुबरे हैं, आगे जाए रिएॉगूगा वाला पंदाओे हैं, आजको पीची करेंगे जिदेक सीधी साइट पे जो फंदा जिस कलर का है उसी कलर से बनाएंगे प्लाश्ट का फंदा हम सीधा बनाएंगे यह देखो फिर से हम पहला फंदा स्लिप करेंगे उल्टी साइट पे हमें एक कलर चेंज करते रहना है यह वाला फंदा हम इस कलर से बनाएंगे और दूसरा फंदा हम दूसरे कलर से यह देखो यह देखो यह देखो आगे के हमारे ग्लास्ट के हम दो फंदे फिर से छोड़ेंगे हर सलाई पे ग्लास्ट में दो फंदे छोड़ते हैं देखो यह हमारे तीसरी सलाई है हमने दो फंदे फिर छोड़ें यहीं से हम वापिस हो जाएंगे तो यह सीदी सलाई पे जो फंदा जिस कलर का है उस कलर से ही बना के कंप्लीट करेंगे कि देखो कि अब प्रिक पीछे करेंगे बिलू वाला पंदे आ चुके हैं, यह देखो, दो-दो करते हुए हमने सारे पंदे छोड़ दिए, यहीं से हम वापिस हो जाएंगे, सीदी सलाई पर फंदाज जिस कलर का है, उस कलर से बना के कम्प्लीट करेंगे, तो देखो, अब हम फिर जाएंगे, तो देखो, अब हम फिर जाएंगे, यह से उल्टी सलाई पर हैं, पहला फंदाज स्लिट करेंगे, यह देखो, पहला फंदाज स्लिट पर के, चार फंदे हमें एक, यह देखो, दो फंदे हम फिर से छोड़ेंगे, हमने सारे फंदे छोड़ने के बाद अब यहीं से हम टन हो जाएंगे, जाएंगे, लाएंगे, आएंगे, यह देखो, बगवेंगे, आएंगे, यह देखो, aligned खりयसे? अबस्ट कर दो लास्ट का फंदा इससे हम सीधा बना लेंगे देख पहला फंदा चलिप करेंगे तो देखो फ्रेंड हमने इस कलर से यह आधी कली को बना के कंप्लीट कर लिया है यहीं से अपना दूसरा कलर लगाएंगे यहीं से अपना लेखो आदाएंगे गियद कुई यहीं से लेखो झाल झाल देखो हम आधिकली इससे करलर से बनाके कम्प्लेट करेंगे जो छुटे हुए फंदे हैं उन्हें एक बार हम इस तरह से बनाएंगे झाल लिड़ को लिड़ को ये देखो पूरी सलाई को यहीं से हम ये देखो पूरी सलाई को बनाने के बाद यहीं से हम पूरी से फीलाई को बनाने के बाद पूरी से नहीं के बाद पूरी सलाई और पूरी सलाई में जो पंदा है जिस कलर का है उस कलर से बना के कम्प्लेट करेंगे जिते को इसका बेगो पीचे करेंगे लास्ट का खंदा इसको हम सीधा बना लेगे पहला खंदा स्लिप करेंगे उड़्टी चलाई पे यह देखाँ खंदा पंदा इड़ते को फिर से हम दो फंदे छोड़ेंगे यहीं से हम टन हो जाएंगे तो देखो फ्रैंड फिर से मुल्टी सलाई पर आगे है पहले फंदे सलीप करेंगे आगे कि आगे के हमारे बिलू कलर के फंदे हैं इने हम बिलू कलर से बनाएंगे यह देखो हम दो फंदे हम फिर से छोड़ेंगे हम दो फंदे हम फिर से छोड़ेंगे हम दचिए हम दो प्रैंगे हम आगे हम दोड़ेंगे हम दो करेंगे हम दोड़े transformer झाल झाल इस ग्लास्ट का पंदा हम इसको सीधा बना लिए यह देखो करेंगे आगे के हम इसी तरह फंदे बनाएंगे कि इस तरह इस तरह से सोसी, आई डिए बनाएंगे कि घसे तरह से कि आटा हुईना हुईंगे। सिधम अक इसको ए CT दो जराईंगे माँ मि इस तरह से तरह случай कि आटा हम इस तरह सुह पाई बनाएंगे हम जागे मि को से डितवी, क की आटा हुईंगे हुई आटिए की कि दो फंदे हम फिर से छोड़ेंगे यहीं से हम वापिस हो जाएंगे इसी तरह हम इस कली को बना के कम्प्लीट कर लेते हैं जिस तरह से हमने यह दोनों कली बनाई है इसी तरह आगे कर डिजाइन बनके कम्प्लीट कर लेते हैं फिर आपको आगे दिखाएंगे तो देखो फ आफ ईसी तरह आगे की कली को बनाना जिस तरह से मने आपको यह बनानी बताई है शेम हमारी उसी तरह आगे की बनेगी तो चलू मैं इसे बना के कम्प्लीट करके ले आती हूँ फिर आपको आगे दिखाऊंगे